हाँ जी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, खंबा खड़ी, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय Hind everyone. This side Neeraj Singh Baisla उर्फ द कोच, लेकर सुपर अप्रोच, पूरे इंडिया में डिफेंस की एक ही सोच, द कोच। क्या हाल चाल आप सब लोगों के? आज की वीडियो में बच्चों हम बहुत इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आए कि NDA 2 2024 के लिए मैथमेटिक्स की तैयारी कैसे करें। इस पेपर को मैं ऑलरेडी यूट्यूब पर दो बार सॉल्व करा चुका हूं। एक पहली बार जिस दिन आपका NDA का पेपर हुआ था उसकी शाम में ही, मतलब नॉट जस्ट आंसर की, हम सबसे पहले चैनल हैं जिन्होंने इस NDA के पेपर को सॉल्व किया है, ठीक है। और मैंने कल एक डिटेल्ड वीडियो पांच घंटे की चैनल पर डाल दी है, आप देख सकते हैं, उसमें पूरे के डिटेल्ड सॉल्यूशन है एक एक चीज को डिस्कस करते हुए। आइए बच्चों, उस पेपर से हमने क्या सीखा और हमें NDA 2 2024 की तैयारी कैसे करनी चाहिए और यूपीएससी ने हमें किस किस बातों के लिए सचेत किया, ये हमें पता लगना चाहिए इस सेशन से। तो बच्चों इसमें पूरे सेशन को लास्ट तक देखना। देखो बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से मैंने NDA 2 2024 की मैथ्स को प्रिपेयर करने के 10 तरीके निकाले। 10 के आगे अभी क्वेश्चन मार्क है कि 10वां क्या, बाकी के हम 9 के बारे में बात करते हैं। एक एक चीज को बहुत ध्यान से बहुत समझ के देखिएगा। पहली चीज, don't depend on some chapters, complete the entire syllabus seriously. मतलब नॉट जस्ट कि जस्ट सिलेबस कंप्लीट कर लिया कहीं से भी कहीं, नहीं नहीं, आपको बहुत सीरियसली सिलेबस कंप्लीट करना है, कुछ चैप्टरों पर डिपेंड नहीं होना, एंटायर सिलेबस बहुत सीरियसली आपको इस बार प्रिपेयर करना है अगर आपको इस बार सिलेक्शन चाहिए तो। और not only some formulas, connection of all inter related formulas. जो यहां पर मैंने नंबर ले रखे हैं ये मैंने अपने लिए रखे हैं क्योंकि मैं यहां से रेफरेंसेस देकर आपको कुछ चीजें दिखाऊंगा। तो पहला वाला पॉइंट कह रहा है कि कंप्लीट सिलेबस करिए, एंटायर सिलेबस बहुत सीरियसली करिए और कुछ फॉर्मुलाज पे डिपेंड ना होके जब आप पूरा चैप्टर बनेंगे तो आपका एक फॉर्मुलाज का कनेक्शन निकल कर आएगा, वहां से क्वेश्चंस आ रहे हैं पेपर में आपके, तो वहां से तैयारी करिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है एक ग्यारह बारह सोलह, इससे मतलब क्या है? यानी इसका मतलब यह है कि जब मैं आपको पेपर में एक ग्यारह बारह सोलह दिखाऊंगा तो बच्चों आप देख पाएंगे कि यार जो सर बात बोल रहे हैं वो परम सत्य है, ठीक है। देखिए ध्यान से कि क्यों हमें सिलेबस को कंप्लीटली कवर करना है और कुछ फॉर्मुलाज पर डिपेंड ना होकर एंटायरली कनेक्शन है फॉर्मुलाज का। देखो भाई, आपको एक फॉर्मूले, दो फॉर्मूले, तीन फॉर्मूले, जब चार फॉर्मूले कनेक्ट हो रहे हैं तो आपका एक क्वेश्चन हो रहा है। एक के बाद अगर मैं और एग्जांपल दूं तो मैं आपको सारे रेफरेंसेस देके बताऊंगा कि किस चीज के बारे में। ग्यारह के बारे में बात करें, अगर आपको ये चीजें ठीक करनी है तो आपके पास ये सारे फॉर्मूले कनेक्शन में होने चाहिए, है ना। तो आपको बहुत सीरियसली बहुत बढ़िया तरीके से चैप्टर को पढ़ना है, ये बात तो आपको यहाँ से क्लियरली समझ में आ गई। जैसे कि यहाँ प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए तो ये चीजें निकल कर आएंगी। तो यूपीएससी ने सीधा सीधा बोल दिया भैया सारा पढ़कर आओ, कनेक्ट करो तो ये नंबर मिलेंगे, क्योंकि मैं तो स्टेटमेंट पूछ रहा हूं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं। एक स्टेटमेंट सही कर दी, एक गलत कर दी, आपका क्वेश्चन गलत हो गया। इसलिए आपको कंप्लीट एंटायर ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए सिलेबस की भी और आपके फॉर्मूलाज की भी। पहला पॉइंट आप सब बच्चों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा? नेक्स्ट पॉइंट है हमारा assume, let, hit and trial और option solving technique is also very very useful in this paper. मतलब मैं जनरली बताऊं तो करीबन करीबन 20 से 25 क्वेश्चंस आपके एज्यूम करने से, लेट करने से, हिट एंड ट्रायल से और ऑप्शन सॉल्विंग टेक्निक से हो सकते हैं। लेकिन उन 25 के लिए भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी होनी चाहिए कि कैसे करना है। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैंने यहाँ पे कुछ चीजें लिखी हुई हैं, अगर मैं आपको दो नौ बीस पच्चीस छब्बीस उनतीस दिखाऊं ठीक है, दो नौ बीस पच्चीस छब्बीस उनतीस अगर मैं दिखाऊं आपको तो दो देखिए कितना बड़ा सॉल्यूशन है ग्रीन कलर का, जबकि आपने इसको लेट कर कर एज्यूम करके किया तो इस तरीके से खत्म हो गया। ठीक है, नाइन में भी अंदर कुछ ऐसा ही होगा। ठीक है, नाइन का सॉल्यूशन देखिए भाई, रेड कलर से इसका बुक सॉल्यूशन जो आपकी हालत खराब कर देगा, लेकिन हमारा कोचवे तरीका एज्यूम से इस तरीके से। तो ऐसे इसके अंदर दो नौ बीस है ना, और भी चीजें हैं इसके अंदर। तो आपका ये तरीका भी पैरेलली इसके अंदर मैटर करता है कि भाई आप पूरा चीजों को ना सॉल्व करके कोई ट्रायंगल लेट कर लेते हैं या बेसिक चीजों के साथ कर लेते हैं, तो इस तरीके से चीजें यहां से होती चली जाती हैं। ठीक है, तो ये तरीका भी इसके अंदर बहुत मैटर करता है बच्चों, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आगे की तरफ चलते हैं। हमारा थर्ड टॉपिक क्या कहता है, थर्ड पॉइंट क्या कहता है? थर्ड पॉइंट कहता है don't ignore permutation and combination, probability, matrices, determinant, cover up to maximum strength. इसके तो बहुत सारे क्वेश्चन है, मैं आपको दिखा भी दूंगा। कुछ बच्चे इलेवेंथ क्लास को जनरली बर्बाद कर चुके होते हैं और बोलते हैं कि चलो अब क्या करना, फिर मैट्रिक्स डिटरमिनेंट को हल्का हल्का प्रिपेयर कर लेते हैं एनसीईआरटी लेवल का समझ के, तो वो भी खराब हो जाता है। तो आपका परमुटेशन, कॉम्बिनेशन और प्रोबेबिलिटी इस बार बड़े अच्छे लेवल पर बहुत बेहतरीन, बहुत शानदार तरीके पे पूछा गया है। तो आपको अपने मैट्रिसेस, डिटरमिनेंट, परमुटेशन, कॉम्बिनेशन और प्रोबेबिलिटी, अपने इन चार चैप्टर को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग करना है। और मैंने एक लाइन भी लिखी, covered up to maximum strength. ये नहीं कि आपने फॉर्मेलिटी के लिए भैया मैट्रिसेस कर लिया, नहीं, आपसे क्वेश्चन ही नहीं बनेंगे अगर आप उनको मैक्सिमम स्ट्रेंथ तक जाकर कवर नहीं करोगे तो आपसे क्वेश्चंस नहीं बनेंगे। पीएनसी का एक बहुत अच्छा एग्जांपल दूं तो ये वाला क्वेश्चन जो कि फर्स्ट टाइम सरप्राइजिंग था, लेकिन हमारे कोच वे से देखिए ये सॉल्यूशंस आपको ना कहीं मिलेंगे, ना किसी बुक में, ना कहीं इंटरनेट पे। अपनी चीजों को जिस तरीके से हम लोग पढ़ाते हैं उसी को अप्लाई कर कर आपके क्वेश्चंस हो रहे होंगे। तो पीएनसी, प्रोबेबिलिटी और आपका मैट्रिसेस एंड डिटरमिनेंट, इनको मैक्सिमम स्ट्रेंथ तक कवर करिए। सारी डेफिनेशन, सारे फॉर्मूले, सारे केसेस, सारी कंडीशंस, उनके साथ आपको नंबर मिलने शुरू होंगे। यानी टाइम पास के लिए नहीं कि भैया चलो टाइम पास कर लेते हैं, सिलेबस कंप्लीट, ना ना ना, गड़बड़ हो जाएगा। पॉइंट नंबर फोर पर आते हैं, बेसिक्स शुड बी स्ट्रॉन्ग। क्यों भाई बेसिक्स क्यों स्ट्रॉन्ग होने चाहिए? क्योंकि आपके जो स्टैंडर्ड रिजल्ट हैं वो turn into higher standard result, मतलब आप जो बेसिक बेसिक सी बातें पढ़कर जाएंगे वही चीजें थोड़े से बड़े लेवल पर पेपर में पूछ ली जाएंगी, तो आपके बेसिक्स का स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। इसका एग्जांपल देना, एग्जांपल है चौदह अट्ठारह बत्तीस सड़सठ। आइए मैं आपको दिखा भी देता हूं, फोर्टीन एटीन बत्तीस सड़सठ, फोर्टीन ये रहा। ठीक है, अब आपको ये चीजें पढ़ाई जाती है एक्स क्यूब बराबर के क्यूब, तो ये होता है, तो एज इट इज वही पेपर के अंदर आपके रिजल्ट आ गया, लेकिन एक्स ना होके जेड माइनस हंड्रेड आ गया, तो आपको अपने स्टैंडर्ड रिजल्ट को उससे रिजल्ट से मैच करना है। ठीक है, और फोर्टीन के बाद क्या था भाई, एक बार मैं देख लेता हूं। फोर्टीन के बाद था इधर अट्ठारह बत्तीस सड़सठ, देखते रहिए, देखते रहिए, बहुत बहुत इंटर कनेक्शन चीज है और बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से बनाइए। अट्ठारह देख लीजिए, अट्ठारह के अंदर आपको बाइनोमियल के अंदर वन प्लस एक्स की पावर एन पढ़ाई जाती है, तो आपको पहले दो को डायरेक्ट नहीं खोलना है, दो को पहले आठ तक पहुंचाना है, क्योंकि सात से डिवाइड कर रहे हैं, और आठ को वन प्लस सेवन करके खोल देना है, ठीक है। तो यही मैं कह रहा हूं आपको बेसिक्स को जब वो कनेक्टेड करवाएगा उस चीज के फॉर्म में, तो ये वैसे हमने पेपर पूरा का पूरा करा दिया भाई, हमारे यूट्यूब पर जाकर आप देख सकते हैं। स्टिल हमने भी अभी भी मैं बोलूंगा कि सबसे पहले स्टिल भी अभी हम सॉल्व किया गया है, ठीक है। ये स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है X square plus K X plus K square, बहुत हम लोग पढ़ाते हैं, उसी के ऊपर पेपर में क्वेश्चन आ गया A B C R G P एक दो चार माना क्वेश्चन होते चले गए। यानी आपके वही स्टैंडर्ड रिजल्ट थोड़े से बड़े लेवल में अप्लाई होंगे तो आपके बेसिक्स बहुत क्लियर होने चाहिए। पॉइंट नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। PYQ turns into new question, connection of PYQ. PYQ आपको मिलेंगे तो एज इट इज दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस मिल गए, लेकिन आप पीवाईक्यू करिए क्योंकि पीवाईक्यू ही थोड़ा सा अपग्रेड होकर नए क्वेश्चन को कन्वर्ट करते हैं, कोई हवा नहीं मचता है इसके अंदर। जैसे कि समझिए मैंने यहाँ पे कुछ एग्जांपल लिए दस इक्कीस तिहत्तर अस्सी, है ना, तो दस इक्कीस तिहत्तर अस्सी इन्हीं चारों को अगर हम देख लें, दस इक्कीस तिहत्तर अस्सी को, तो ये आपका ऑलरेडी पेपर के अंदर आ रखा है, लेकिन वहां पर आपका ये फाइव के लिए आया था, यहाँ पे एट के लिए आ रखा है। फाइव का मतलब नंबर ऑफ जीरोस पूछा था फैक्टोरियल के अंदर में, जिसमें फाइव फैक्टर ढूंढते हैं, इसमें आठ की पावर के पूछा था तो हमको आठ के फैक्टर बनाने थे, यानी पी वाई क्यू ही आपको यहां से कनेक्ट करके आगे की तरफ ले जाएंगे। उनको सीखना है, उनको सीधा डिपेंडेंट नहीं हो जाना कि उतना उतना कर लेते हैं एज इट इज आएगा, नहीं भैया। दस के बाद अगर हम इक्कीस की तरफ चलें ना, दस के बाद अगर हम इक्कीस की तरफ चलें, ये भी क्वेश्चन आपके अंदर पेपर में ऑलरेडी आ रखा है। पिछली बार उसके अंदर यहां पर केवल दो ही एलिमेंट थे, इस बार यहाँ पे चार दे दिए, बाकी सेम क्वेश्चंस आपका इस तरीके से दे दिया। सेवेंटी थ्री के बारे में बात करें, ये भी क्वेश्चन में आपका आ रखा है पीवाईक्यू में, बस यहाँ पे प्लस था, अब माइनस लगा दिया। तो ये जनरली आप कह लीजिए कि पीवाईक्यू की बहुत अच्छी प्रैक्टिस करनी है और उससे नए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो बन सकते हैं उन सबको टैकल करना है। Good command on a graph and properties of function, functions की प्रॉपर्टीज पर और फंक्शंस की ग्राफ पर बहुत अच्छी कमांड होनी जरूरी है। और देखो मैंने यहां पर भी उसका जिक्र करा है फंक्शंस का, तो पहले सिक्स पॉइंट को पढ़ लेते हैं। Good command on a graph and a properties of function, graph पर और फंक्शंस की प्रॉपर्टी पे बहुत अच्छी कमांड होनी चाहिए। ऐसा क्यों बोला जा रहा है भाई इसके अंदर कि उनके ग्राफ पर बाईस, अट्ठाईस, सैंतीस, सतासी, बाईस और अट्ठाईस को देखते हैं, फिर सैंतीस सतासी की बात करेंगे। ट्वेंटी टू और ट्वेंटी एट को देखें अगर, बाईस और अट्ठाईस, ऐसा क्या है बाईस और अट्ठाईस में, तो बाईस में देख लीजिए, है ना। इवन मैं बोल रहा हूं कि कोई इसको प्रूव ही नहीं करा किसी ने, इवन यूट्यूब पर आकर सिर्फ आंसर की टिक करे। अगर आपको ग्राफ बनाना आता है बच्चों एक्स मॉडुलस एक्स का और कॉस पाई एक्स का, तो आप सिर्फ ग्राफ से ही बाइजेक्टिविटी वगैरह चेक कर सकते हैं, ठीक है। बाईस के बाद अगर हम बात करें अट्ठाईस के बारे में, देखिए अगर आपको log x की प्रॉपर्टी ही नहीं पता कि log x का ग्राफ कैसे काम करता है, एक के बाद log पॉजिटिव वैल्यू देता है, जीरो से एक के बीच में log नेगेटिव वैल्यू देता है, तो आप ऐसे क्वेश्चंस को कभी भी नहीं पकड़ पाएंगे। बच्चों के साथ हुआ क्या, इवन सॉल्व करने के बाद भी दे आर नॉट श्योर कि इसका आंसर ऑप्शन में से कैसे टिक करें। तो जब लॉगरिथम आ गया पॉजिटिव, पॉजिटिव ही आ रहा था लॉगरिथम, क्योंकि x हमें एक से ज्यादा दे रखा है, तो कंप्लीट स्क्वायर भी पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव पॉजिटिव, और ये नेगेटिव। तो यहां से पता लग गया कि के नेगेटिव हो सकता है। हमें बताना था क्या नहीं हो सकता, तो पॉजिटिव नहीं हो सकता अगर के नेगेटिव हो सकता है तो, ठीक। बाकी हमने बहुत डिटेल सॉल्यूशन में चीजें वहां पे कराई हैं। तो ऐसे तिहत्तर वगैरह है, तो आपको ग्राफ के बारे में बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है नॉलेज होने की। देखिए यहाँ पे अगर e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ आता तो आप कुछ भी नहीं करते, देखो p बराबर q कर देते। अब आता ही नहीं है आप लोगों को बनाना, तो वो आपका इश्यू है, आपकी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस चीज के बारे में ध्यान रखेंगे कि आपका प्रॉपर्टीज ऑफ ग्राफ और ग्राफ के फंक्शन, जिसकी मैं कल क्लास भी ले रहा हूं, कल मॉर्निंग में, है ना, थर्टी अप्रैल है कल, तो तीस अप्रैल को जब आप चैनल पर आएंगे तो आपको मॉर्निंग में at the rate nine A M आपको एक क्लास दिख रही होगी चैनल के ऊपर लाइव ली हुई, तो जिसको मैं कल लाइव लूंगा, जिसमें मैं बताऊंगा कि ग्राफ की इंपॉर्टेंस क्या है NDA के हमारे पेपर को लेकर, ठीक है। आगे की तरफ चलें, question number, point number seven, good command on geometry 2D and 3D। 2D के अंदर आप लोग जानते हैं स्ट्रेट लाइन और कॉनिक सेक्शन, यानी सर्कल, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और स्ट्रेट लाइन आता है। 3D के अंदर वेक्टर और 3D आता है। उनकी डेफिनेशन, उनकी फिगर, उनके फॉर्मुलाज, उनकी रिप्रेजेंटेशन इस बार ज्योमेट्री में काफी अच्छे लेवल पर पूछी गई है, तो ये आपको आना चाहिए। पैराबोला किधर बन रहा है, एलिप्स किधर बन रहा है, क्या हो रहा है, वेक्टर किसके साथ क्या एंगल बना रहा है। जैसे देखिए साठ, इकसठ, तिरसठ से sixty, sixty one, sixty three, sixty four, साठ, इकसठ, तिरसठ, चौसठ से अगर मैं एग्जाम्पल भी दूं, देखना ध्यान से, देखिए बहुत लेंथी क्वेश्चन लोग बोल रहे जेई का आ गया, इवन हमने सॉल्व भी नहीं करा, हमने बस a into two A plus three property से ही इसको क्लियर कर लिया। तो आपका विजन बहुत क्लियर होना चाहिए ज्योमेट्री को लेके, ठीक है। डायरेक्ट फॉर्मुलेज आपको पता होने चाहिए कैसे काम करना है, ठीक है, डायरेक्ट फॉर्मुलेज आपको पता होने चाहिए। थोड़ी सी लेंथीनेस आई है तो क्रिएटिविटी आपके पास होनी चाहिए कि ज्योमेट्री में कैसे हैंडल करना है, कौन सी चीज कहाँ लगेगी, स्ट्रेट लाइन की चीज को उसने कहाँ पर आकर कैसे अप्लाई किया, ठीक है, ये सारी चीजें मैटर करेंगे। देखिए डेफिनेशन ऑफ पैराबोला कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी इन दोनों पॉइंटों के लिए, वरना आप निकालते ही रह जाते। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जिनको आपको समय देके पढ़ना होगा। इवन तो कई लोग पैराबोला पढ़ा देते विदाउट इवन ड्रॉइंग फिगर, और बच्चे कहते हैं हाँ जी सर आ गया, कैसे आ गया भाई। <laughs> तो try to ask your teachers कि वो लोग उस लेवल का पढ़ा रहे हैं जिस लेवल की चीजें पेपर में आ रही हैं। तो बच्चों चीजों को ध्यान से देखिए आप, ये हमारे सारे डायरेक्ट रिजल्ट हैं, हम लोग इवन मैराथन्स पड़ी हुई हैं चैनल पर, उन पर वहां पे ही रिजल्ट लिखवा रखे हैं, ये सब आपके पेपर में है। तो हम आपको उसी तरीके से पढ़ाएंगे, हमारे जो बैचेस चल रहे हैं उसमें आ रहे हैं। देखो बच्चों ट्रिपल स्केलर प्रोडक्ट आ गया, बच्चों को कंफ्यूज कर रहा था, इवन टीचर्स लोग बोल रहे हैं कि ये तो काफी लेंथी क्वेश्चन आ गया, टू आई और थ्री आई जे और फोर के दे दिया। अरे भैया वेक्टर के आगे दो तीन चार लिखने से उसकी लंबाई पर फर्क पड़ता है, उसकी डायरेक्शन पर फर्क नहीं पड़ता। तो वही बेसिक्स था ये। तो आपका पेपर वाला बेसिक्स के खेलेगा आपके साथ और आपको नुकसान दे जाएगा।
ठीक है बच्चों, तो यही आपको मैं बता रहा हूं कि ज्योमेट्री को बहुत सीरियसली लेना है आप लोगों को, क्योंकि अच्छे लेवल पर चीजें उन्होंने पूछी थी। क्वेश्चन नंबर एट पर चलते हैं। कैलकुलस का खेल आएगा फंक्शंस के साथ। हम क्या सोचते हैं कि derivative, integration, application of derivative, क्या नाम है, area under the curve, differential equation, integration हो गया जी हमारा। जबकि हमने derivative, application of derivative, function पर कमांड बना के सीखना है। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का, मॉडुलस फंक्शंस का, इनका ही आपका कॉन्टिन्यूटी, कॉन्टिन्यूटी की कॉन्टिन्यूस है या नहीं है, डेरिवेटिव्स और इंटीग्रेशन ज्यादातर आपके पेपर में ऑलमोस्ट इस बार पूरा का पूरा फंक्शन का ही देखा गया। तो log, exponential, graphic, greatest integer function, modulus. तो जो मैंने बताया कि इसकी हम ऑलरेडी क्लास कल यूट्यूब पर फ्री सुबह नौ बजे लेंगे। Ninth, five percent out of the box मिलेगा ही मिलेगा आपको, इसके लिए आप रेडी रहिएगा। यूपीएससी ने तो चुनाव कर दिया है भैया, और आप कौन होते हो, उन्होंने तो इस बार सिविल सर्विसेज वालों को नहीं छोड़ा है ना। आप तक देख रहे हो, अब तक के तेईस साल के इतिहास में पहली बार दो सौ में से कट ऑफ सेवेंटी फाइव गई है सिविल सर्विसेज की आईएएस आईपीएस परीक्षा की। तो आपका एग्जाम भी वो यूपीएससी कंडक्ट कराती है। तो five percent out of the box पूछने की बात रहेगी। जैसे कि आपने स्टेटिस्टिक्स पढ़ा, लेकिन उसके एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ सात क्वेश्चन पर एक बार नजर डालिए, आप कहेंगे कि यार ये पेपर में देने की जरूरत ही क्या थी। एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ सात, देखिए एक सौ तीन का एक बार सॉल्यूशन देखिए। Do you think की जरूरत थी इस क्वेश्चन को ढाई नंबर का देने के लिए? इतनी सारी टेबल बनाना, पांच पांच टेबल, उनका सम, फिर फॉर्मूलाज, ठीक है। एक सौ तीन के बाद एक सौ चार को देखिए, चलो एक सौ चार तो ठीक था, फिर भी यार है ना, मैं नहीं मानता कि इतना बड़ा क्वेश्चन स्टैटिस्टिक्स में देने चाहिए, ठीक है। ये तो चलो सही, ये वाला सही था, इसमें कोई इशू नहीं था, ये भी ठीक था। इसको देखिए, इसको टीचर्स लोग बोल रहे हैं कि गलत क्वेश्चन आ गया। बच्चों इसकी स्टेटमेंट पे ध्यान देना पड़ेगा। लोगों ने क्या किया, <laughs> इनको जोड़कर पांच से डिवाइड कर दिया। अरे नहीं भैया, उनको क्या बोल रहा है, equal amount of money spend in oil by family in every year, तो आपको इनका एलसीएम लेके फ्रीक्वेंसी बनानी थी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपका स्टेटिस्टिक्स वाला five percent out of the box रहेगा। लेकिन अगेन हम चैप्टर को बहुत अच्छे से बहुत बढ़िया से पढ़ेंगे तो हमें उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। और first time in NDA exams कुछ ऐसी चीजें भी हैं जो आप शायद पहली बार ही देखेंगे, जैसे कि इस बार आया number of onto function, into function. जैसे कि मैं आपको ऑलमोस्ट जानता हूं कि मैं आईआईटी जेई और टीजीटी पीजीटी यानी जो स्कूल में आपके टीचर्स बनते हैं उनको मैथमेटिक्स पढ़ाता हूं। हमारा एक और चैनल भी है द कोच टीजीटी पीजीटी, तो उस पर हम लोगों ने, क्योंकि उनका इस लेवल तक की चीजें आ रखी है तो ऑलमोस्ट कराया जाता है, ठीक है। आपके एनडीए ने आज तक कभी भी इनकी चीजें नहीं पूछी, इस बार उसने पूछा है। तो भैया हम आपसे अब आपको जो हम तैयार करेंगे, अब यूपीएससी तो कुछ भी पूछो भाई, आप कुछ भी पूछो, बच्चे फोड़ने वाले हैं। तो ये चीजें फर्स्ट टाइम आपके एग्जाम में देखी गई, जो कि अब तक नहीं देखी जाती, क्योंकि एक तो बहुत वास्ट सिलेबस, ऊपर से यूपीएससी ने बोल दिया कि हम भैया चैप्टर की स्टार्टिंग, चैप्टर के मिड, चैप्टर की एंडिंग कहीं से भी पूछ सकते हैं।
ठीक है। तो फाइव परसेंट अगर आउट ऑफ द बॉक्स आता भी तो पाँच परसेंट मतलब एक बटा बीस, और एक बटा बीस अगर हम एक सौ बीस का निकालें तो कितना भाई, छह क्वेश्चन, छह सात question out of the box आते हैं, तो भी कोई, मैं कह रहा हूँ कोई इशू वाली बात तो है नहीं वैसे। फिर भी अगर इशू है तो हम आपको उसके लिए भी प्रिपेयर कराएंगे, क्योंकि जैसी चुनौती वैसी ही तैयारी हमें करनी है, ठीक है भैया। तो यूपीएससी आपकी चुनौती को स्वीकार करते हैं, आप जो मर्जी पूछो भैया, इस बार डंका बजा देंगे, ठीक। और टेंथ पॉइंट क्या है? टेंथ पॉइंट बच्चों जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके आगे क्वेश्चन मार्क लिखा है, बी कॉन्फिडेंट। आपका कॉन्फिडेंट ना होना आपको कितना भी तैयारी कर लीजिए पेपर में परेशान हो जाएगा, परेशान कर देगा, है ना। और नो इमोशनल कनेक्शन, कोई भी पेपर के दौरान आपको कोई इमोशनली कनेक्शन नहीं चाहिए। आप एक न्यूट्रल बॉडी होने चाहिए वो पेपर के अंदर बैठे हुए, जिसको सिर्फ ढाई घंटे के अंदर बहुत सीरियसली, है ना, बहुत अच्छे से, बहुत बढ़िया से उस पेपर को अच्छा करना है। बहुत ज्यादा दूर की नहीं सोचनी, एसएसबी, घर, मम्मी पापा, वो सब बात की बात। पेपर में बी कॉन्फिडेंट, ढाई घंटे के अंदर आपकी कलम, आपका पेपर और आपका बेंच ही आपकी आगे की कहानी लिखने वाला है। इसको इतना सोच के करना, कौन क्या क्या फर्क पड़ेगा इस पर ध्यान नहीं देना। बच्चों इन सब चीजों के साथ हम लोग अपनी नई तैयारी को आगाज कर चुके हैं और हमारा नया बैच यूपीएससी NDA दो दो हज़ार चौबीस के लिए, जिसका नाम है परमवीर टू पॉइंट ओ, जो कि आप लोग जानते हैं जब आता है तो आंधी लेकर आता है। परमवीर टू पॉइंट ओ स्टार्ट हो चुका है, जो कि हमारी The Coach Academy application पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं कमेंट्स में भी पिन कर दूंगा। और इसका बैच जो स्टार्ट हो रहा है बच्चों चार मई से स्टार्ट हो रहा है, रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी ट्वेंटी फाइव मई से स्टार्ट हो गए, मतलब चार मई से इसके अंदर क्लासेस शुरू हो जाएंगी, जिसकी वैलिडिटी आपके पास सिक्स मंथ रहेगी, ठीक है। इसमें बहुत सारे फीचर्स के साथ, आपकी डेडिकेटेड टीम्स के साथ, एक्सपीरियंस रिटन एग्जामिनेशन की टीम, इनके डेजिग्नेशन, इनकी क्वालिफिकेशन, इनका एक्सपीरियंस देखिए। इसमें एसएसबी भी आपको इंक्लूड किया जाएगा और इसके अंदर बहुत सारे सेलिंग फीचर्स हैं, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि भाई आपको लाइव क्लासेस और शीट्स और आपकी जो mathematics up to JEE mains level, इस चीज़ें तरह की कवर कराई जाएंगी। और हमारी बहुत prestigious book the coach NDA Chakra का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको इसके अंदर पूर्ण रूप से मिल जाएगा। क्लियर? हाँ जी सर जी। तो बच्चा पार्टी, इसी के अंदर हमारा जो ये बैच है, ये हमारा टाइम टेबल है, जिसकी क्लासेस शुरू के वन मंथ ये चलेंगे और उसके बाद मैथमेटिक्स थ्री आवर्स हो जाएगा और जीएस और साइंस भी हमेशा के लिए एक एक घंटे बढ़ जाएंगे। मतलब आपकी तैयारी शुरू से ही आठ घंटे शुरू होगी और फिर धीरे धीरे आठ, साढ़े आठ, नौ घंटे चलेगी। एप्लीकेशन को आप The Coach Academy app पे जाके डाउनलोड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। The Coach Academy app पर वहां पे जाके परमवीर बैच के अंदर एनरोल कर सकते हो। परमवीर बैच की जो अभी ये फीस है, आप जो देख पा रहे हो, उसकी फीस अभी फाइव थाउजेंड रखी गई थी, लेकिन हमने बच्चों के चलते हुए कि भैया, क्योंकि एग्जाम का लेवल आप लोग जानते हैं किस तरीके से बढ़ा है, क्या हुआ है, तो सब चीज को स्वीकार है भाई, है ना। पूरा पेपर हमने सॉल्व करके डाल दिया, आप देख लेना बच्चों किस तरीके से। तो उस फीस को हमने काट के फोर थाउजेंड किया हुआ है, ठीक है। लेकिन अब इस ऑफर को भी हमने एक मई दो हज़ार तक अगर आप ये The Coach 200 करके कूपन कोड डालते हो तो 4000 पे भी दो सौ रुपीस का डिस्काउंट हो जाता है और यह फीस विल बी 3800, ठीक है। उसके बाद 1 मई के बाद दोबारा से फीस फोर हज़ार, फोर थाउजेंड हो जाएगी। तो बच्चों जल्दी जल्दी एनरोल कर लीजिए अगर आप लोग सीरियस तैयारी, सीरियसली तैयारी कर रहे हैं NDA 2024 के लिए, क्योंकि भैया आपको पता है कि मैंने यहाँ पे सारी चीजें डिस्कस करी हैं कि किस तरीके से, ठीक है, किस तरीके से हमें इस बार की मैथमेटिक्स को प्रिपेयर करना है, गलतियां कहां कहां हुई, आपके किस पॉइंट में गलती हुई, जरूर कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो से क्या सीखने को मिला ये कमेंट करके बताइएगा। और क्या एक पॉजिटिविटी आई है कि चलो यार अब इस बार NDA 2024 जो हमारा 1 सितंबर को एग्जाम है उसको इस 4 महीने की ताबड़तोड़ तैयारी से प्रिपेयर करके फोड़ते हैं। बच्चों ये सारी चीजें है ना, क्योंकि आपके चैनल पर वीडियो भी डाल दिया मैंने चैप्टर पूरा का पूरा पेपर कंप्लीट कराकर, एक बार गो थ्रू जाइए उस पेपर के अंदर आराम से, क्योंकि पेपर वाले दिन तो आपने बहुत परेशान हुए हो। अब भी उस वीडियो को देखिए, आप देखिए कि यार हाँ चीजें की जा सकती थी, 60-70 क्वेश्चन कोई भी कर सकता था अगर अच्छे से मैथ प्रिपेयर करे तो। तो हमारा एक कंप्लीट बैच है जो कि यूपीएससी NDA की तैयारी करा रहा है, आप उसके अंदर एनरोल हो सकते हैं और जरूर कमेंट करके बताइए कि हमारी ये चीजों से आपको कितनी हेल्प मिली, ठीक है। This side your coach Neeraj Singh Baisla is signing off. शौर्यम दक्षम युधे बलिदान परम धर्मा। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद बच्चा पार्टी।